दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम पाकिस्तान के खिलाफ एशिया कप के मैच में जीत हासिल करे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत पाकिस्तान के मैच पर इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने की होश उड़ा देने वाली भविष्यवाणी। जी हाँ दोस्तों, एशिया कप के सबसे बड़े मैच की तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले सबसे बड़े मुकाबले को लेकर इंग्लैंड के खिलाड़ियों का बयान सामने आया है। इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने इस मैच की भविष्यवाणी करते हुए जीत के प्रबल दावेदार वाली टीम के नाम का ऐलान किया है और कुछ ऐसी बातें अपने बयान में कह डाली हैं जिनको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएँगे। तो आखिरकार भारत पाकिस्तान के मैच पर इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने क्या कहा, ये तो हम आपको बताएँगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारत और पाकिस्तान में किस टीम के पास सबसे बेहतरीन बॉलिंग अटैक है? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, एशिया कप का शानदार आगाज़ हो चुका है, जहाँ पर पाकिस्तान की सरजमी पर पाकिस्तान और नेपाल के बीच रोमांचक मुकाबला होने वाला है। तो वहीं भारतीय टीम को पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला मुकाबला दो सितंबर को खेलना है, जो कि श्रीलंका की कैंडी शहर में स्थित पल्लिकेल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाना है, जिसके लिए दोनों टीमें तैयार हैं। लेकिन इसी बीच इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने इस मुकाबले को लेकर होश उड़ा देने वाली भविष्यवाणी की, जिसमें मोइन अली ने बयान देते हुए कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला सबसे ज़्यादा रोमांचक रहता है। इस मुकाबले के लिए सभी दर्शक और टीम बेसब्री से इंतज़ार करती है, लेकिन इस मुकाबले में दोनों टीमों के खिलाड़ियों का बेहतर प्रदर्शन इस मुकाबले में और भी ज़्यादा रोमांचक बना देता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले इस मुकाबले में मेरे अनुसार तो पाकिस्तान की टीम को इस बार जीत मिलने वाली है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम अपने शानदार फॉर्म में है और भारत को हराने में सक्षम है। तो वहीं बेन स्टोक्स ने बयान देते हुए कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मुकाबले में इस बार पाकिस्तान की टीम को जीत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम के पास सबसे बेहतरीन गेंदबाज और सबसे अच्छे बल्लेबाज मौजूद हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के भी दोनों विभाग मज़बूत हैं, लेकिन हालिया फॉर्म और टीम रैंकिंग को देखकर पता लग रहा है कि भारतीय टीम को इस बार पाकिस्तान के सामने दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, जिसके चलते पाकिस्तान जीत दर्ज करेगा। तो वहीं जो रूट ने बयान देते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान के मुकाबले को देखने के लिए दुनिया बेताब रहती है, क्योंकि दोनों टीमों के बीच में मुकाबला काफ़ी ज़्यादा प्रेशर का रहता है और सभी को मालूम है क्रिकेट में जो भी टीम प्रेशर को एब्जॉर्ब कर लेती है, उस टीम को आसानी से जीत मिल जाती है। इसके अलावा उन्होंने बयान देते हुए कहा कि बड़े मुकाबले में भारतीय टीम दबाव में बिखर जाती है और ऐसे में इस बार मुझे लगता है कि भारतीय टीम को एक बार फिर से हार का सामना करना पड़ सकता है और पाकिस्तान की टीम जीत के साथ भारत को शिकस्त देगी। तो वहीं स्टुअर्ट ब्रॉड ने बयान देते हुए कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच मैच में भारतीय टीम को इस बार जीत मिल सकती है, क्योंकि भारतीय टीम के मुख्य खिलाड़ियों का चोट के बाद लौटना भारत के लिए काफ़ी बड़ा फ़ायदा साबित होने वाला है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबले में अगर भारतीय टीम के खिलाड़ी जो कि टीम के अंदर वापसी कर रहे हैं, उनका बेहतर प्रदर्शन देखने को मिलता है तो भारतीय टीम को जीतने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। और ऐसे में मेरे अनुसार तो भारत की टीम ही पाकिस्तान को हराने वाली है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारत और पाकिस्तान में कौन सी टीम जीत हासिल कर सकती है? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए। और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल।